तो दोस्तों, पिछले लेक्चर में हम देखे थे भारत की भौगोलिक स्थिति, उसका लेक्चर नंबर टू है ये। इसमें हम जानेंगे भारत की अवस्थिति एवं विस्तार किस तरह से है। तो हम जान रहे थे कि जो पिछले लेक्चर में जाने थे कि एशिया महाद्वीप के दक्षिण मध्य भाग में स्थित भारत विविधताओं का देश है। भारत चतुष्कोणीय आकार के होने के कारण विशिष्ट भौतिक विविधता प्रदान करता है। इस देश के उत्तर में ऊंचे हिमालय पर्वत, मध्य में विशाल नदी द्रोणियाँ जैसे गंगा की द्रोणियाँ है, ब्रह्मपुत्रा की द्रोणियाँ हैं। उत्तर पूर्वी और दक्षिणी भाग में, उत्तर पूर्वी और दक्षिणी भाग में क्या है, वनाच्छादित क्षेत्र पाए जाते हैं दोस्तों, या वनाच्छादित पहाड़ियाँ पाई जाती है। और जो पश्चिमी साइड है भारत का, उसमें मरुस्थलें पाई जाती हैं, उनका विस्तार जैसे राजस्थान में अपना थार मरुस्थल है। तो इन सब के बारे में अब आगे चलते हैं। आपको मैप के सहारे एक रफली मैप बनाया हूँ मैं, उसके सहारे बताता हूँ कैसे कैसे भारत की स्थिति कहाँ किस तरह है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा प्यारा भारत है। तो भारत के उत्तर में हिमालय पर्वत है, आप जानते होंगे, जम्मू कश्मीर लद्दाख से लेकर होते हुए उत्तराखंड हिमाचल वगैरह होते हुए हमारा एक हिमालय है उत्तर में। पश्चिमी साइड में, सॉरी पूर्वी साइड में पूर्वांचल की पहाड़ियाँ हैं या वनाच्छादित पहाड़ियाँ हैं। दक्षिण में भी पहाड़ियाँ हैं और जो पूरे पश्चिम साइड है उसमें आपको राजस्थान में मरुस्थलें पाई जाती है। उसके बाद दोस्तों भारत के जो दक्षिण क्षेत्र है यहाँ पे हिंद महासागर है दोस्तों, ये आप जानते ही होंगे। पहला ऐसा महासागर है जिसका नाम आ, किसी कंट्री के नाम पर है, जैसे हिंदुस्तान, हिंदुस्तान के नाम पर यहाँ हिंद महासागर पड़ा है और कोई भी महासागर उसका नाम किसी भी कंट्री के नाम पर नहीं है दोस्तों। तो हम ये जानते हैं कि टोटल सात महाद्वीप हैं और उसके बाद इसमें एक उपमहाद्वीप भी है, हमारा भारतीय उपमहाद्वीप कहा जाता है। क्यों? उत्तर में हिमालय क्षेत्र बहुत काफ़ी लंबा दूरी तक विस्तार से फैला हुआ है। पश्चिम क्षेत्र जो आपका है वो भी बहुत फैला है। दक्षिण क्षेत्र में हिंद महासागर, इन सबको मिलाकर जो भी कंट्री आती है इसे मिलाकर उपमहाद्वीप कहा गया है। तो कहने का तात्पर्य मेरा ये है कि इन सबको मिलाकर भारतीय उपमहाद्वीप कहा गया है। अब ये जानिए कि इन भारतीय उपमहाद्वीप में कितने कंट्री आते हैं। तो इसके अंडर में पांच देश आते हैं। इन पांचों देश के नाम याद कर लीजिए, क्वेश्चन यहाँ से आता है। पहला तो अपना प्यारा भारत, बाकी चारों पड़ोसी देश हैं, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल और एक बांग्लादेश। इन सब पांचों कंट्री को मिलाकर बोला गया है भारतीय उप महाद्वीप दोस्तों। उसके बाद यहाँ तक तो जान गए, फिर मैप पे हम एक बार और फिर आएंगे। इससे पहले आपको कुछ बता देते हैं कि जो भारत है वो क्षेत्रफल के आधार पर, भारत क्षेत्रफल, माफ कीजिए, क्षेत्रफल के आधार पर कितने नंबर पे आता है। दोस्तों हम जान रहे थे कि भारत क्षेत्रफल के आधार पर कितने नंबर पे आता है या भारत से बड़े कितने देश हैं जो क्षेत्रफल के मामले में भारत से बड़े हैं। तो सबसे पहले रूस जो क्षेत्र के मामले में विश्व में सबसे बड़ा कंट्री है, उसके बाद कनाडा, उसके बाद चाइना, फिर यूएसए, पांचवें नंबर पर ब्राजील, छठे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया और अपना सातवें नंबर पर अपना प्यारा भारत। तो ये सातवें नंबर पे अपना भारत आता है। तो इनसे पहले छह कंट्री जो है क्षेत्र के मामले में भारत से बड़े हैं दोस्तों। अब आते हैं हम लोग कि भारत का अक्षांशीय एवं देशांतरीय दृष्टि से कितने डिग्री पे भारत अपना अवस्थित है। तो इसे मैप के सहारे जानते हैं दोस्तों। आइए आपके सामने रहा ये अपना प्यारा भारत का मैप। तो अपने इसमें देखते हैं कि जो दक्षिणी मध्य मुख्य भूमि का जो पॉइंट है या उत्तरी मुख्य भूमि का पॉइंट और पश्चिमी मुख्य भूमि का पॉइंट और पूर्वी मुख्य भूमि का पॉइंट, ये जो है कितने डिग्री पर दर्शाया गया है ग्लोब पे। तो दक्षिण से उत्तर जाते हैं हम लोग, ऐसे ही ऐसे ही देखा जाता है हमेशा दक्षिण से उत्तर की ओर। तो आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक उत्तरी अक्षांश के बीच भारत अवस्थित है। उसी प्रकार अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक ये पूर्वी देशांतर के मध्य भारत अवस्थित है। ठीक है, अब देखिए ये तो मुख्य भूमि का हो गया, इनका नाम भी है कि पूछ देगा क्वेश्चन ये कि उत्तर में जो मुख्य भूमि का क्षेत्र है वो अंतिम मुख्य बिंदु उसका नाम क्या है, या दक्षिण का जो मुख्य भूमि का क्षेत्र है उसका अंतिम बिंदु क्या है, उसका नाम क्या है। उसी तरह पश्चिम का जो मुख्य भूमि का अंतिम बिंदु है उसका नाम क्या है, और उसी प्रकार पूरब के अंतिम बिंदु का उसका नाम क्या है दोस्तों। तो जो सैंतीस डिग्री छः मिनट है वो जम्मू कश्मीर में है, जो उत्तरतम बिंदु है उसका नाम है दोस्तों इंदिरा कॉल, ठीक है। उसी प्रकार जो दक्षिण में आठ डिग्री चार मिनट है उसे कहा गया है कन्याकुमारी, जिसे कैप कैमोरिन के नाम से जाना जाता है। यह एक द्वीप है दोस्तों जो तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में ये एक द्वीप है कन्याकुमारी। ये आपका भारत का मुख्य भूमि का अंतिम छोर है। उसी प्रकार पश्चिम में गुजरात में एक जगह है जिसे बोला जाता है गौरमोता, ठीक है, पश्चिमोत्तर अंतिम बिंदु है ये गुजरात में। उसी प्रकार पूरब की ओर बोलेंगे तो सबसे अंतिम बिंदु कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ? अरुणाचल प्रदेश में। इसका नाम क्या है? तो इसे बोला जाता है किबिथू। ये आपका पूर्वोत्तर भारत का सबसे अंतिम मुख्य भूमि का बिंदु है किबिथू। तो उत्तर में इंदिरा कॉल, दक्षिण में आपका कन्याकुमारी कैप कैमोरिन, और पश्चिम में गौर मोता या गुहार मोती भी बोलते हैं इसको, और जो पूरब बिंदु है अरुणाचल प्रदेश में वो है किबिथू। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये तो हो गया आपका अक्षांशीय देशांतरीय विस्तार भारत का, कहाँ से कहाँ ग्लोब में अवस्थित है। अब जानते हैं कि भारत का उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण भारत की जो दूरी है वो कितना है और पूरब से पश्चिम कितना है। तो जो उत्तर से दक्षिण की जो दूरी है दोस्तों वो टोटल आपको है बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। उसी प्रकार पूरब से पश्चिम की जो दूरी है वो है आपको उनतीस सौ तैतीस किलोमीटर दोस्तों। तो इससे क्वेश्चन इलाज क्या होता है कि जो अधिकतम दूरी किसकी है, तो उत्तर से दक्षिण की, उससे कम है पूरब के पश्चिम की। और इसका आप किलोमीटर याद कर लीजिएगा कितना किलोमीटर है उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, ठीक है। अब आगे चलते हैं दोस्तों, ये तो हो गया मुख्य भूमिगत क्षेत्र। अब भारत के दक्षिण पूर्व में आपका है अंडमान निकोबार क्षेत्र, ये जानते होंगे। अब इसे हम मैप को हटाते हैं, आपको लेकर चलते हैं। मान लीजिए ये दक्षिण पूर्व क्षेत्र में आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। कौन है दोस्तों? अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ठीक है। अब ये भी तो भारतीय क्षेत्र में पड़ता है, अवस्थित है, तो इसका सबसे अंतिम बिंदु ये कितने डिग्री पर अवस्थित है? तो ये छः डिग्री पैंतालीस मिनट या इसको चार पाँच मिनट बोलते हैं, ठीक है। इस पे भारत का अंतिम मुख्य बिंदु है। अब इसका भी नाम है दोस्तों, इसका नाम मैं आपको बता देता हूँ, एक मिनट। जो इसका नाम है वो है इंदिरा पॉइंट। क्या है? इंदिरा पॉइंट। ये कहाँ अवस्थित है? तो अंडमान निकोबार में अवस्थित है दोस्तों, ठीक है। तो क्वेश्चन ये पूछ देगा आपसे कि भारत का मुख्य भूमि का जो देशांतरीय या अक्षांशीय विस्तार है वो कहाँ से कहाँ है, या बोल देगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह को अगर ले लेते हैं तो भारतीय विस्तार कितना है। तो उस समय जो भारतीय विस्तार हो जाएगा ना वो छः डिग्री पैंतालीस मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश हो जाएगा। और पूरब को तो बस जान ही रहे हैं, बस इसको देखना है उत्तर से दक्षिण का दूरी चेंज हो जाएगा, देशांतरीय जो विस्तार है वो चेंज हो जाएगा। बस द्वीप समूह जोड़ने बोलेगा तो छः डिग्री पैंतालीस मिनट दोस्तों, ठीक है। तो आज का चैप्टर हम लोग यहीं पर रखते हैं। आगे इस विषय में मैं और जो क्वेश्चन हो सकता है उसे डिस्कस कर दूंगा, ताकि एक एमसीक्यू के रूप में ला दूंगा, आप लोग को उससे बहुत हेल्पफुल मिलेगा। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, मैं ROUSHAN KUMAR MATHURI।